तो उनका बहन इनसे लव करना चाहते थे, स्कूल में जाते थे पढ़ने के लिए।
बाबा आपका नाम क्या हुआ?
महंत राजेंद्र Paswan.
हर साल मेला लगता है यहाँ ChauharMal बाबा का।
जी हाँ सर।
हाँ, तो इस बार लॉकडाउन है कोरोना वायरस के चलते, आप भी मास्क देखिए अभी हटाए, तो इस बार तो मेला नहीं लगेगा, तो हम उसी को लेके ये वीडियो बना रहे हैं।
जी। जी जी। नहीं लगा सर। जी जी।
तो हमारे जो दर्शक जो देखते हैं वीडियो, वो जानना चाहते हैं कि बाबा ChauharMal कौन थे।
जी।
तो अगर आप बता देते तो उनको पता भी चल जाएगा।
जी। जी।
हम्म,
बाबा ChuharMal गरीब घराना का संतान थे।
हम्म,
उन्होंने उन पर अत्याचार Ajabi Singh के परिवार लोग करने लगे।
हम्म,
उसमें उन्होंने जवाब दिया, मारा, वो लोग बंद कर दिए चचा चचानी को, बाले बच्चे को शोषण से बंद कर दिए।
हम्म,
तो इन्होंने ChuharMal सुने, Ajabi Singh और ये दोनों दोस्त थे, तो उनका बहन इनसे लव करना चाहते थे, स्कूल में जाते थे पढ़ने के लिए।
हम्म, हम्म।
तो दोनों में प्रेम होने लगा। तो बहन जी, दोनों दोस्त थे, एक ही स्कूल में पढ़ते थे लोग।
Ajabi Singh की बहन और बाबा ChauharMal में। हम्म। Ajabi Singh और ChauharMal एक ही स्कूल में पढ़ते थे।
जी हाँ सर।
अच्छा,
तो इनसे प्रेम होने, उनका बहन से इनका प्रेम होने वो करने लगे।
यानी ChauharMal बाबा के दोस्त थे Ajabi Singh और ChauharMal बाबा के से Ajabi Singh की बहन प्रेम करती थी।
Ajabi Singh हाँ जी जी।
क्या नाम था बहन का?
रेशमा।
अच्छा, रेशमा का प्रेम हुआ ChauharMal बाबा से।
जी जी।
हम्म,
तो इन्होंने कहा कि मेरे भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, हम कह तुमसे इस तरह का कर्म व्यवहार नहीं करेंगे, इसके लिए जान चल जाए चल जाए, मगर ऐसा कर्म नहीं करेंगे।
हम्म, हम्म। यानी कि बाबा ChauharMal का कहना था कि Ajabi Singh मेरा दोस्त है, मेरे भाई जैसा है, और तुम उसकी बहन हो, इसलिए हम इस प्रेम को स्वीकार नहीं करते।
जी। जी सर। जी। नहीं करेंगे जी। उसके चलते आपको ढोला पिटवा दिया गांव में कि कोई भी जानवर नहीं मेरे एरिया में खोल सकता है और न चरा सकते हैं।
कौन? Ajabi Singh.
Ajabi Singh जी, ये शिकायत सुनना पर रेशमा ने लगा दिया आरोप कि मेरे जवार में कोई नहीं गाय वगैरह खोलेगा और न चरावेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, हम्म,
फिर उसके बाद अपने से लुगा फटा फाड़ लिए और इनको बदनाम कर दिए कि देखिए आज हमरा ChuharMal इस तरह का व्यवहार किया है।
यौन उत्पीड़न किया, मतलब रेशमा के प्रेम को स्वीकार नहीं किए ChauharMal, तो ChauharMal बाबा को बदनाम करने के लिए रेशमा
जी। नहीं करने के जी। लुगा फटा फाड़ लिए जी, और अपने माँ से जाकर और भाई से शिकायत की कि देखिए इस तरह का व्यवहार हमसे की है, इसे उसका इलाज होना चाहिए।
अपने कपड़े को फाड़ दिया। हम्म, हम्म, हम्म,
हाँ जी, तो इनको बाले बच्चे को सब बंद कर दिए। फिर कैसे कैसे युद्ध करके इन्होंने सबको छोड़ा कर मार पीट कर लाए अपना परिवार को।
मतलब ChauharMal बाबा के पूरे परिवार को बंधक बना लिया रेशमा के भाई Ajabi Singh.
जहाँ बंधक बना जी जी Ajabi Singh.
Ajabi Singh कौन जात था?
बाहन थे जो जी जी जहाँ
अच्छा और ChauharMal बाबा Dusadh. अच्छा तो उसके बाद Ajabi Singh मारा गया इस लड़ाई में।
जहाँ Ajabi Singh के जो अथी था ना लाव लश्कर उन लोग से युद्ध हुआ मारिन पीटिन।
लाव लश्कर।
उसके बाद ChuharMal के एक भगना था तो कहिन कि अरे तू अभी तक सुतले हैं और गैया कैसे खुलते है भैंसिया? तो उन्होंने कहिन कि हम कहा मामू कैसे खोलें? रेशमा में रेशमा तो ऐसा ऐसा आरोप लगाया है कि कोई नहीं खोलेगा इसलिए नहीं खोल रहे हैं। तो खोल तो हम चले ही वही गए तो गाय गोरू खोलें तो उनका पैठान निकलते थे। Ajabi Singh के देखभाल करते थे उनका वो मना किहिन तो युद्ध होने लगा मार पीट किहिन। मूड़ी ऐसा मारेन कि मूड़ी काट दी कट के उनका Ajabi Singh के घर अगना में गिरा। जी यही सब वृत्तांत उनमें था।
क्या नाम हुआ आपका?
शैलेंद्र Paswan. बाबा ChauharMal बाबा ऐसे हमारे जो है ना Mokama के टाल के रहने वाले हमारे राजकुमार थे, है ना। और वहाँ पर ऐसा था कि वो आज से नहीं, करीब आज से डेढ़ सौ दो सौ वर्ष पुरानी कथा है, कहानी है और हकीकत कहानी है।
कहानी है कि सच्चाई?
इसमें जो है ना वहाँ के जो दबंग लोग थे वो काफ़ी जो है परेशान किया करते थे। हालांकि ये काफ़ी मृदुभाषी थे और बहुत काफ़ी बलिष्ठ थे, है ना। और वहाँ पे जो भी इनके इनके पास उस तरह का कोई जाति विशेष से कोई ये मतलब नहीं रहता था और समाज को जोड़ के चलते थे। लेकिन इनके साथ कुछ उस तरह का घटना किया गया जिसके वजह से ये विक्षुब्ध होकर के अपना जो है तर हथियार उठाए और उसके साथ मतलब ये अपना ये किए, जीते जीते हाँ।
आवाज़ उठाए। जीत जीते। दलितों पर जो अत्याचार होते हैं उसके खिलाफ
हाँ हाँ, द, दलितों पर जो अत्याचार हुआ उसके खिलाफ इन्होंने लड़ाई लड़ी और उसके खिलाफ ही इन्होंने जो है अपना हथियार उठाए थे। ऐसा कहीं कुछ ये नहीं रहा।
यानी बहुजन समाज के नायक।
हाँ हाँ नहीं।
तो इस बार दुख है कि ChauharMal जयंती नहीं मना रहे बाबा।
हाँ दुख तो है मगर सारी दुनिया इस तरह का बीमारी उठ गया है ना जी छुआछूत से कि हम लोग करने से मजबूर हैं।
तो बाकी जो आपके समाज के लोग हैं उनको बता दीजिए कि इस बार भीड़ भाड़ नहीं लगाना है ChauharMal बाबा जयंती पर।
जी। जहाँ वो सब समझ गए सब हो गया है सर।
Mokama में भी नहीं जाना है।
जी नहीं सर कोई नहीं जाएँगे सर। हम लोग हर साल जाते थे मगर ये डर से छुआछूत के बीमारी से नहीं जाना चाहते हैं सर। जी।
आप भी अंबेडकर जयंती मनाना हो आपको चौदह अप्रैल को या तेरह अप्रैल को ChauharMal बाबा ChauharMal की जयंती, तो घर में ही मना लें और ज़्यादा ताम झाम करने की ज़रूरत नहीं, अपनी सुरक्षा करें और अपने समाज की सुरक्षा करें। तो किस तरह से आप ChauharMal जयंती मनाएंगे और अंबेडकर साहब की जयंती मनाएंगे, प्रतिक्रिया ज़रूर अपने कमेंट बॉक्स में लिखें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, बेल आइकन जरूर दबाएं। चलते हैं। jai Bhim, जय ChauharMal, जय भारत।